नमस्कार, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel versatile Varsha में। ये मेरे पास एक कुर्ती का कपड़ा है और मैं बनाने जा रही हूँ fridge ka cover। तो कुर्ती के कपड़े को मैंने ऊपर वाले पार्ट को अलग कर लिया है और नीचे वाले पार्ट को एक साइड से सिलाई खोलकर इस तरीके से खोल लिया है। और अब मैंने फॉर्म शीट को कट कर लिया है और इसको कपड़े के साथ फॉर्म शीट को अटैच कर लूँगी। इसकी टोटल लंबाई है 48 और इसकी चौड़ाई है चौबीस इंच। इसको इस तरीके से मैंने पिनअप कर लिया है अच्छे से, आप देख सकते हैं, और इसे कट कर लिया है। अब हम दूसरा फैब्रिक लेंगे और इसको इसके ऊपर इस तरीके से रखेंगे बराबर मिलाते हुए, और इसको इसी के बराबर हम कट कर लेंगे। ये इसको बराबर रख के इसी के बराबर हम इसे कट कर लेंगे। जो जितना हमारा नीचे का साइज़ है उतना ही हम ऊपर वाला ये फैब्रिक भी कट कर लेंगे। ये मैंने इसको बराबर कट कर लिया है। ये सीधा है और ये भी सीधा, दोनों की सीधी साइड एक तरफ रखेंगे। अब यहाँ से सिलाई लगाना स्टार्ट करेंगे और अंत तक लगाएंगे। तीन साइड हमें सिर्फ सिलाई लगाना है, लंबाई में दो साइड और चौड़ाई में एक साइड हमें सिलाई लगाना है। एक तरफ हम इसे खुला रखेंगे। ये देखिए मैंने इस पर सिलाई लगा लिया है और पिन को हटा लेंगे यहाँ। और इधर साइड देखिए इस तरफ इसे खुला रखा हुआ है। अब हम इसे यहाँ से पलट लेंगे। ये देखिए मैंने इसे पलट कर सीधा कर लिया है और अब हमारा फॉर्म शीट इसके अंदर एकदम अटैच हो गया है अच्छे से। इस तरीके से हम, हमने इसे कर लिया। अब इसको जो हमारा खुला वाला साइड था इसको इस तरीके से अंदर की तरफ फोल्ड करेंगे, ऐसे अंदर की तरफ इसे फोल्ड करेंगे और इसे पहले पिन अप कर लेंगे अच्छे से, फिर इसके ऊपर सिलाई लगाएंगे। ये मैंने इसको पिन अप कर लिया है। अब इसके ऊपर यहाँ से सिलाई लगाते हुए चारों ओर हमें सिलाई लगाना है। ये देखिए मैंने इसके चारों ओर सिलाई लगा लिया है।
अब इसको इस तरीके से डबल फोल्ड करेंगे बराबर मिलाते हुए और फोल्डेड साइड से हम इस तरीके से तेरह इंच पर निशान लगा लेंगे। इधर भी तेरह इंच पर निशान लगा लेंगे और इस निशानों को आपस में मिला लेंगे। इसी तरीके से हम दूसरी तरफ भी निशान लगा लेंगे। फोल्डेड साइड से तेरह इंच पर निशान लगाएंगे। और इन निशान इन निशान को भी आपस में सीधा मिला लेंगे। इसको दो सेकंड के लिए अलग रख देंगे। पहले यहाँ से यहाँ तक की लंबाई नाप लेंगे जहाँ पर हमने निशान लगाया है और चौड़ाई भी नाप लेंगे। साढ़े चौबीस इंच चौड़ाई है। इस तरीके से इसको नाप लेंगे और ऐसे इसको मेज़र करके कट कर लेंगे। हमें बनाना है पॉकेट। हम फ्रिज के कवर पे पॉकेट लगाएंगे। इसकी लंबाई चौड़ाई अच्छे से मेज़र करके हम इस तरीके से कपड़े को कट कर लेंगे। टू पीस हमें मेन फैब्रिक चाहिए और टू पीस हमें लाइनिंग फैब्रिक चाहिए। इधर से भी मैं इसे मेज़र करके कट कर लूँगी, जितना हमारा जहाँ हमने मेन उस पर फ्रिज के कवर पे मेज़र किया था, जितना नाप आएगा उतना ही हम पॉकेट के लिए कट कर लेंगे। इसी तरीके से हम दूसरे वाले पीस पे कट कर लेंगे। दो चाहिए हमें पॉकेट के लिए। इसको ऐसे रखेंगे, इसके ऊपर दूसरा वाला पीस रखेंगे ऐसे और इसे कट कर लेंगे। ये देखिए मैंने लाइनिंग भी इसी तरीके से कट कर लिया है। लाइनिंग थोड़ी सी छोटी है तो मैं इस पर जोड़ लगा लूँगी। इसको इसके ऊपर रखूँगी ऐसे, इसको इसके ऊपर और चारों ओर सिलाई लगा लेंगे और थोड़ा सा इतना सा गैप रखेंगे इसको टर्न करने के लिए। जिस तरीके से ऐसे इसको सिलेंगे उसी तरीके से दूसरा वाला पीस भी सिल लेंगे। ये देखिए मैंने इन पर सिलाई लगा लिया है और अब इसे पलट लेंगे।
पॉकेट लगाने से ये फ़ायदा रहेगा कि आपको कभी भी फ्रिज के कवर में कुछ रखना हो तो आप आराम से रख सकते हैं। कोई भी छोटा मोटा सामान आप उसमें रख सकते हैं। ये देखिए, इस तरीके से मैंने इसे पलट लिया है और इसी तरीके से दूसरा वाला पीस भी हम पलट लेंगे। ये देखिए, इसको मैंने इस तरीके से पलट कर सही सीधा कर लिया है। अब जहाँ पर हमने निशान लगाया था इसको इस यहाँ पर रखेंगे। ये थोड़ा सा छोटा हो गया है, आप मेज़र करके अच्छे से नाप कर इसे बराबर कट कर लें और इसको फिर सिलाई लगाएँ। अब इस तरीके से हम इसको देखेंगे। अब इस पर छः छः इंच पर मैं इस तरीके से निशान लगा लूँगी। साइड वाले छः इंच के हैं और बीच वाला सेवन इंच का है। अब इसको इस तरीके से निशानों को सीधा कर लेंगे। अब इस पर सिलाई लगा लेंगे और पॉकेट बना लेंगे। बीच में सिलाई लगाएँगे और तीन साइड साइड में और नीचे की साइड सिलाई लगाएँगे। ये देखिए हमने पॉकेट बनाकर तैयार कर लिए हैं। जैसे इधर किए हैं वैसे ही दूसरे साइड भी हमने पॉकेट लगा लिए हैं। ये देखिए तीन पॉकेट इधर और तीन पॉकेट उधर। अब आप देख सकते हैं हमारा फ्रिज का कवर रेडी है और बहुत ही यूज़फुल है ये।
और आप इस फ्रिज के कवर को आसानी से धो भी सकते हैं, आप हाथ से भी धो सकते हैं और मशीन वॉश भी कर सकते हैं। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और मेरा चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। Thank you for watching.